नमस्कार दोस्तों मैं SS Sengar लच्छे करियर इस्ट्यूट के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूँ भाई आज हम आप लोगों के लिए लेका रहा हैं एक भाई इस्कवार रूट निकालने की बहुत ही बैतyssा है जिससे हम पांस से दस सेकंड में फारो आसानी से निकाल सकते हैं भाई ऐसक्वार रूट निकालना कि बहुत जड़ूरी है कि इन जानता समय बरबाद्स करते हुए चर्चा करेंगे स्क्वारार रूट पे square root कैसे निकाले जाते हैं, देखते हैं भई, 5 से 10 second में square root कैसे निकालते हैं इसके लिए भई, कुछ चीज़ाओं का हमें दमाग में रखना होगा, जैसे 1 से लेके 10 तक के square एक का square भई, जैसे पुन बात करें, एक का square क्या बनेगा, एक, ये चीज़ाओं में दमाग में रखके चलने हैं एक का स्क्वाइर एक, दो का स्क्वाइर चार, तीन का स्क्वाइर नो बनेगा, चार का स्क्वाइर सोला, पाच का स्क्वाइर पच्चिस, और छे का स्क्वाइर बनेगा, छतिस, साथ का स्क्वाइर उनन्चास, और आठ का स्क्वाइर च्वाइर च्वाइर, नो का कब से कम बई हमनों नौ तक के तो इसको मालूम हो थे इसके बाद क्या 45 इसका हमेe esquire root निकालना भी कैसे निकालेंगे बस थोड़ी सी चीज़ों को दमाग में रखना है कि जो भी संख्या का हमेe esquire root निकालना है वो संख्या का हम last से 2 अंकों का एक set बनाएंगे 2 अंकों का एक set बनाएंगे set बनाने के बाद उस set से जो एकाई अंक है चार या जो भी अंक हो उस अंक को देखना है कि एक से लेके नो तक के square में किसके काई अंक में आता है क्या बोला भई इनने हम बस इतना बोलना चाहरा है कि जो set बना है उसका एकाई अंक जो है एक से लेके नो तक के square में किसके एकायंक में आता है जैसे कि वही इसका सेट का एकायंक चार है क्या है चार तो चार एक से लेके नौ तक के स्क्वाइर में किस में आएगा वही बात करें पूं तो देखो एक दो के स्क्वाइर में आ रहा है और एक आठ के स्क्वाइर में आ रहा है उसका एकाय कि या तो 2 होगा या फिर 8 होगा थोड़ी सी प्रॉलम है अब आपको शियूर करना है कि 2 होगा या 8 होगा उसके लिए आँगे बड़ते हैं अपको देखेंगे कि भई इसके बाद जो संख्या बची थी सेट बनानी के बाद जो संक्या बची है जैसे कि 125 बचीस में उसको देखना है कि ये कितने के बरगे के संतिंग है संतिंग या फिक्स है जानदा नहीं जाना है मतलब जैसे इसकी बात करें तो ये 125 लिखा है तो 11 का स्क्वार होता है 121 के 1259 के असपास है अब अपन 12 का स्क्वार करेंगे 144 हो जाएगा 144 वो हो जाएगा इससे जानदा वो नहीं करना इससे कम ही रहना है यहा तक हो इसके लेवल तक हो तब भी चलेगा तो अपने बात करें इसके लिए क्या बोलेंगे ये 11 का square कि something है किस के something है 11 के square के something तो अब अपने को ये पता चल गया कि इसका जो संख्या बनने वाली है इसके सुरुवाती अंक अपने को 11 से मिलेंगे अब एकाई अंक के लिए 2 या 8 मिसी decide करना है तो उसके लिए क्या करना है बस इतना सा करना है कि 11 के बाद अगली संख्या क्या आएगी 12 उससे हम क्या करेंगे आपस में गुणा कर देंगे 11 और 12 का आपस में गुणा होगा तो भाई बनेगा क्या 132 क्या बना भाई 11 और 12 का गुणा होगा तो 132 बनेगा 132 से देखना है ये वाली जो संख्या है कम है या जानदा है 132 से यह संक्या क्या दिख रही है कम दिख रही है न तो बस हो गया काम 132 से यह संक्या कम है तो अप उनको जाना नहीं सोचना है 11 के साथ में कम वाला अंक रख देना है यह यह बन जाएगा 112 और यह इसका आंसर आजाएगा 112 यह जो संक्या लिखी है यह कितने का square लिखी है 112 का या फिर आप यह कह सकते हैं कि अंडरूड 124 का जो मान होगा वो होगा आपका 112 क्लिर है ना भई और आगे बढ़ते हैं अब और example करते हैं जान्दा समय बरबाद ना करते हुए अपने जैसे बात करें एक कुश्चन और लिख दिया हमने भई 108 16 108 16 108 16 लिख दिया हमने भई इसका निकलना वही पिर करी है क्या करेंगे अपन लास्ट से दो अंकों का set बनाएंगे set बनाने के बाद हम एकाई अंक जो है 6 है उसको देखेंगे कि यह 1 से लेके 9 तक के square में किस में आता है तो अपन बात करें 6 देखा जाए तो एक तो 4 के square में आता है और एक अपन का 6 के square में आता है तो अपन इसके लिए बोल सकते है कि जो भी संक्या बनने वाली है उसका एक कायं कि यह तो 4 होगा यह फिर 6 हो जाएगा यह तो clear हो गया अब इसके बात क्या करना है आँगे जो अपन की बच्चा है सेट को छोड़कर जो संक्या बच्ची है उसके बारे में देखना है कि यह एक से लेके कहां तक की संक्या के square के something है मतलब 108 जो है बो 10 का square तो तब 100 11 का square करोगे 121 तो 108 से बहुत जानदा हो जाएगा तो अपनों वहां तक नहीं जाना 10 के square तक ही सीमत रहेंगे तो 10 का square कर लिया तो यह तो मिले गया है यहां से 10 करना क्या है इसकी अगली संक्या 11 से क्या कर देना है गुड़ा करने पर क्या मिलेगा हो जाएगा यह अपनका 110 और 110 से check कर लेना है यह संक्या कम है या जानदा है तो 110 से 108 भई कम ही तो होते न जब कम होते तो फिर decide हो गया कि हमें इसके साथ में क्या रखना है 4 रखना है अर्थात जो इसका मान निकल के आएगा अर्थात इसका जो मान निकल के आएगा वो होगा 104 108 16 का स्क्वाइर रूट होगा 104 क्लियर ना भई आरा ना समझ में चले और आगे बढ़ते हैं थोड़ा और आगे समझते हैं अच्छी तरह से जैसे भई हमने लिख दिया हमने लिख दिया भई 98 01 98 01 इसका मान निकलना इसका मान के आने वाला है तो चर्चा करते हैं अपन इसका मान निकलने के लिए अपन करेंगे लास्ट के दो अंकों का सेट बनाएंगे लास्ट के दो अंक से से बई एक मिलना है ना इकाई अंक एक किसके बर्ग के संते किसके बर्ग में आता है का यंग तो देखा जाए एक आएगा भाई अपनका एक तो एक में आएगा और एक आएगा नौके में तो अपन भाई यहां पर एक या नौ में से कोई एक दीवी संख्या के इसको आरूट के एक आएग में आने वाली है आँगे बात करते हैं इसके देखा जाए जो सेट बचा है अंठानवे सेट बनाने के बाद जो संख्या बच्ची है अंठानवे वो किसके बर्ग के सम्थिंग है अंठानवे तो नौका बर्ग तो वही एक्यासी होता है वो दसका बर्ग होता है सो तो वही नौके बर्ग से तो जानदा है लेकिन दसके बर्ग से कम है तो फिर अपन नौके बर्ग तक ही सीमित रखेंगे नौके बर्ग तक सीमित रखा और इसके बाद आप उनको क्या करना है नौकी अंगली संख्या दस से गुणा कर देना है दस नौका गुणा होने पर मिलेगा नब्बे और नब्बे से देखेंगे ये जो है अंठानवे कम है जानदा है यह तो भई आपड़िसएड कर सकते हो नबभे से यह क्या है अनठानवे जानदा है तो बस बिलकुल नहीं सोचना आ अप उनको बज्जान्दा वाला अंक ले लेना है अर्थात हो जाएगा 99 तो अप उनको पता चला इसका आंसर क्या निकलने वाला भी 99 हम ज्जान्दा और समय ना बरबात करते हुए और कुश्चन लिखते हैं जैसे हमने लिख दिया भी 1681 1680 का मान निकालना भी 1680 का मान क्या होगा चर्चा करते हैं हमने सेट बनाया सेट बनाने के बाद हमने देखा इसका जो इकाईयंक है सेट का वो एक है और वो अपनका एक या 9 के स्क्वाइर में आता है क्लिर ना एक या 9 के स्क्वाइर में आता है सेट बनाने के बाद बस अपन को देखना है कि ये जो संख्या है, सोला बची है, ये किसके बर्ग के सम्तिंग है भई, ये तो पता है कि चार के बर्ग के फिक्स बरावर में है, क्यों चार का बर्ग सोला होता है, तो हमने कहा है कि जाना नहीं होने चाहिए, कम होगा चलेगा, कम होगा चलेगा तो हमने क्या बोला ये चार के बर्ग के सम्तिंग है तो चार सम्तिंग क्या पूरा बरावरी है न तो चार ले लिए अगला अंक क्या बनेगा पांच गुड़ा कर देंगे गुड़ा करने पर क्या मिलेगा 20 में लेगा 20 से ये संख्या क्या है कम है न भई और कम है तो फिर कम वाला अंक ले लेंगे और बन जाएगा 41 और ये 41 इसका स्क्वारोट हो जाएगा थोड़ा और समय बरबाद न करते हैं थोड़ा एका दो चार एकजम्पल और करते हैं और फटा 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 फोन स्वाल्व करते हैं जैसे बस बने रही है आप लोग कहीं मत जाएए वीडियो बहुत जवर्दस्त लेके आए हैं आपके लिए पढ़ते रही है बस अच्छी तरह से और पास से दस सेकंड में आसानी से स्क्वार रूट निकाले जैसे बहुत देखते हैं एक कुश्चन और लिख रहे हैं आपके सामने अब फटा फट फास्ट फास्ट करेंगे थोड़ा जैसे हमने लिख दिया बही 2401 2401 क्या करना है एकाईयंक से देखना है यह एक में आएगा या फिर 9 में आएगा हो गया इसके बाद इसको देखा अपने कि यह किसके बर्ग के सम्टिंग है तो अपने देखा 4 का बर्ग होता है 16 और 5 का बर्ग होता है 25 25 से तो कम है तो 4 की सम्टिंग होगा न 4 की सम्टिंग होगा अगली संग क्या 5 से गुड़ा कर दिया क्या बना है 20 बना है 20 से जान्दा है तो जान्दा है तो फिर 9 ले लेंगे अर्थात इसका आंसर क्या हो जाएगा 114, clear है न आरा समझ में है अगर समझ में आ रहा हो तो like और subscribe और share कर दीजे वीडियो को बहुत दमाकेदार तरीके से ठीक है आगे बात करते हैं थोड़ा और देख लेते हैं जैसे हमने लेखा भई अंडर रूड 31, 684 भई इसका निकालते हैं थोड़ा और बड़ा सा करते हैं अपन अपनों कुछ नहीं करना देखना भई दो अंका सेट बनाया इसके बाद देखना है जो चार आता है जो किसके सम्तिंग आता है एक तो दो के स्कॉयर में आता है और एक अपनों का आठ के स्कॉयर में आता है clear न broken आंगे बड़ते भई थोड़ा अब बचा क्या है 316 316 किसके बड़ के सम्तिंग होता है तो आपको मालूम होगा सत्रा का स्क्वार होता है 289 और 18 का स्क्वार होता है 324 तो 324 तो भई जानदा हो जाएगा ना तो अपन 17 के स्क्वार तक रहेंगे ना 17 और 18 का गुड़ा करना है 17 और 18 का गुड़ा करना है कैसे करेंगे भई अपन ऐसे करेंगे कि 17-17 का इसक्वार्ट बनता है 289 289 में अपन 17 और जोड़ देते हैं तो क्या बन जाएगा अपन का 97-16, 8 और 1 9-10 और ये बन जाएगा 306 306 बन गया भई और 306 से ये क्या है 306 से तो ये जानदा है और 306 से जानदा है तो फिर अपन 8 ले लेंगे जानदा ही ले लेना अर्थाद बन जाएगा 178 का इसका मान हो जाएगा गुशन रख रहा है आपके लिए तो आप उसको करेंगे कुछ प्रैक्टिस आप लोग कर लेना जैसे भई हम कुशन लिख रहा है आपके सामने कुशिस करना बैतर आएगा आपका और 5 से 10 से करना आप बैतर तरीके से निकाल सकते हैं आसानी से निकाल सकते हैं जैसे हम बात करें कुशन लिख रहा है आपके सामने पंद्रा आठ सु चेटर इसका स्क्वारूट क्या होगा भई आपको करना है भई पास से दस सेकन लगेंगे बस प्रैक्टिस कर लो जबा के बात करते हैं यहां से जैसे आंगे 31 684 इसका भी निकालना है और भी बात करते हैं जैसे 16 641 इसका निकाल के बताना भई और कमेंट बाक्स में जरू लिखके बताएं इसके स्क्वारूट क्या निकल लाएं भई ठीक है आगे बात करते हैं 25 281 clear आगे बात करें और जैसे अपनको 40401 इसका भी निकाल के बताना है और आगे बात करें जैसे अपने को निकालना पड़ेगा 30, 37, 249 इन सब को भाई सॉल्व करना पास से दस सेकंड में आंसर आने चाहिए और कमेंट बॉक्स में आंसर जरू लिखके बताएं ठीक है और मिलते फिर बाद में ठीक है धन्द बाद